डियर स्टूडेंट, आज का टॉपिक है AC circuit. AC circuit में pure resistive, pure inductive, pure capacitive, दूस फिर R L, R C, L C और आर एल सी सर्किट। तो सबसे पहले हम पहले पढ़ेंगे resistive, resistive, inductive और कैपेसिटिव। कहते हैं कि, कि resistive, इंडक्टिव तीनों हैं, तो तीनों में करंट क्या रहती है, एक में यूनिटी, लैगिंग और लीडिंग। तो जो आपका resistive लोड है उसमें क्या रहती है आपकी unity power factor, unity power factor, ठीक है। इंडक्टिव में लैगिंग पावर फैक्टर और कैपेसिटिव में लीडिंग पावर फैक्टर। और ये लैगिंग, लीडिंग और यूनिटी प्राप्त कैसे होते हैं इसके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। मेन है आपका यूनिटी, लैगिंग और लीडिंग कैसे मिलती हैं आपको। तो पहला है आपका pure resistive circuit. Pure resistive circuit, तो जिस सर्किट में, जिस सर्किट में आपका केवल रेजिस्टेंस लगा हो वो सर्किट कैसा कहलाता है आपका, Pure resistive circuit. और रेजिस्टेंस एक कैसी डिवाइस है आपको, पैसिव डिवाइस है, जो इलेक्ट्रिकल पावर को ना तो प्रोड्यूस कर सकती है ना ही कंज्यूम कर सकती है, ठीक है। बस क्या कर सकती है, हीट में कन्वर्ट कर सकती है। इलेक्ट्रिकल एनर्जी को क्या कर सकती है, हीट में कन्वर्ट कर सकती है। यानी कि किसकी फॉर्म में, आई स्क्वायर are. जो आपकी हीट निकलेगी इसमें किसकी फॉर्म में निकलेगी, आई स्क्वायर are की फॉर्म में। अगर तीसरा पॉइंट, Pure resistive circuit में करंट voltage समान कला में रहते हैं, यानी कि इन फेज में रहते हैं, और उनके पावर फैक्टर कैसा रहता है, यूनिटी। इसी के बारे में डिटेल से देखेंगे कि फेज में, इन फेज में और पावर फैक्टर यूनिटी क्यों रहता है। इन पॉइंटों को ध्यान से लिख, याद कर लेना या लिख लेना, क्योंकि पॉलिटेक्निक में जितना आप बेहतरीन तरीके से लिखोगे नंबर उसी हिसाब से मिलते हैं, ठीक है। अगर ऐसे ही लिखोगे तो फिर तुम समझो, ठीक है। अगर सोर्स voltage इसमें कितना है आप, B M sine omega T, ये सोर्स voltage मैं पहले पढ़ा चुका हूँ। तो बी, बी एस बराबर कितना होगा, B M sine omega T. और ओम्स लॉ से आई बराबर कितना होगा, बी अपॉन are. तो वी बी एस की वैल्यू रख सकते हो, कितनी होगी, B M sine omega T और अपॉन are. जो B upon R, B M upon R किसके बराबर होगा आपका, I am के बराबर। किसके, I am के बराबर। तो आई बराबर क्या लिख सकते हो आप, I M sine omega T. तो दो इक्वेशन कौन सी मिलेगी आपको, एक तो मिलेगी आपको बी एस बराबर B M sine omega T और दूसरी आई बराबर I M sine omega T, ठीक है।
अब इसके वेव फॉर्म देखते हैं, वेव फॉर्म से ही पता चलेगा कि आपको पावर फैक्टर कैसा मिल रहा। तो आपकी दो वेव, दो इक्वेशन मिली थी, एक तो मिली थी आपकी B M sine omega T और दूसरी I M sine omega T, ठीक है। तो दोनों के एंगल देखो, ओमेगा टी ओमेगा टी है, तो कहाँ से है, जीरो से ही है ना, ओमेगा टी प्लस जीरो तो जीरो ही है ना। तो बी कहाँ से स्टार्ट हो रही है, जीरो से, कहाँ से, जीरो से। और करंट की वैल्यू देखोगे तो करंट भी कहाँ से स्टार्ट हो रही है, जीरो से, बट उसका मैग्नीट्यूड क्या है, थोड़ा कम है। और कम क्यों है, क्योंकि आई बराबर कितना होता है, बी अपॉन आर. तो इस आर की वजह से करंट की वैल्यू क्या मिलती है आपको, कम मिलेगी, किससे, बी से कम मिलेगी। तो जो इनके बीच का जो एंगल है, दोनों के बीच का जो एंगल है वो कितना है, जीरो। कितना है, जीरो। इसी जीरो के कारण आपको पावर फैक्टर कैसा मिलता है आपका, यूनिटी। क्योंकि कोस फाई बराबर, कोस फाई बराबर कितना मिलेगा, वन। क्यों, क्योंकि फाई की जगह क्या रखोगे आप, जीरो। कोस जीरो की वैल्यू कितनी होती है आपकी, वन। इसलिए रजिस्टिव, अगर प्योर रजिस्टिव लोड है तो आपको पावर फैक्टर कैसा मिलेगा, वन, यानी कि यूनिटी पावर फैक्टर। कैसा, unity power factor. Phasor diagram देखोगे तो करंट वोल्टेज अगर इस फेज में है, वोल्टेज इस एक्सिस पे है, तो करंट भी किस इसी एक्सिस पे रहेगी, बस उसका मैग्नीट्यूड क्या रहेगा, वोल्टेज से कम। और कम किसकी वजह क्यों रहेगा, क्योंकि रेजिस्टेंस के कारण। अब इसमें पावर देखोगे तो पावर कितनी मिलेगी आपको, देखिए पावर फैक्टर कैसा है आपका, यूनिटी। यूनिटी कैसा है वो समझ गए आप। और पावर फैक्टर एंगल कितना आया था आपका, जीरो। क्यों आया जीरो, क्या था आपका, sine omega T, omega T plus zero कर दोगे तो कितना, जीरो ही रहेगा ना। तो पावर फैक्टर कैसा है, power factor angle zero. Power बराबर आप जानते हो तो B R M S into I R M S into cos phi, और फाई की कोस फाई, फाई बराबर कितना होगा आपका, जीरो। तो कोस फाई, कोस फाई बराबर कोस जीरो, और कोस जीरो की वैल्यू वन। कोस जीरो की वैल्यू कितनी मिलेगी आपको, वन। तो P बराबर कितना मिलेगा आपका, B R M S into I R M S, यानी कि जो आप डी सी सोर्स अगर लगाए होते तो डी सी सोर्स में अगर पावर कितनी मिलती है आपको, P D C B into I. तो अगर Pure resistive circuit है तो Pure resistive circuit में भी आपको पावर कितनी मिलेगी, B R M S into I R M S, ठीक है। इसके बाद आप पढ़ेंगे कि इंडक्टिव सर्किट और कैपेसिटिव सर्किट। इंडक्टिव सर्किट में आपको करंट लैग क्यों करेगी, करंट लैग क्यों करेगी, और कैप, कैपेसिटिव सर्किट में करंट लीड क्यों करेगी, ठीक है। Thank you.